हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल तो भाई आज मेरे को एलडाइन की तरफ से सी एंटर अकाउंट्स की बुक रिसीव हो गई है इसके अंदर एक रिजिस्टर भी आता है तो चलिए एक बार खोले के देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलेगा अपने को तो यह इसका गत्ता भी हार्ड मटेरियल का है जिसके अंदर बुक्स रखी गई है तो इससे बुक्स भी सेव रहती है तो इसे खोलते है एक बार पैकिंग काफी जवरदस्त कर रखी है इससे खूलेगा या नहीं खूलेगा गया तो इससे अटाते है एक बार तो यह बोक्स आता अपने पर लगवा इतना मोट आए एस्टेप ओल्वेज एस्टेप अहेड हमेशा सबसे आगे तो पैकिंग भाई बोट कदरना कर रखी है इसमें प्यूराड चार तरफ टेप वेप मार के बुक्स तो गई निकलने की हैगी नहीं तो यहां पर यह बोक्स ओपन अता और सबसे पहले हमारे पास इसमें क्या आएगी तो सारी एक साथ ही पन्निय में फ्रिट है तो भाई यह है अकाउंट्स की सीए परवीन सर्मा की बुक्स जो की एल्डाइन की तरफ से मेरे को रिसीवी है इसारी सीव होने मेरे को लगवक दो अपते लग गए और यह प्रॉपर पन्नी में प्यागा यह तो चलो पन्नी अटातें इसकी तो यह थैंक्यू कार्ड है हमारा इसके अंदर बस वही ग्रेटिंग्स वगारा है तो अब एक एक करके देखते है किसमे क्या क्या है सबसे पहले यह हैंड रिटन नोट्स यह प्रोनाउंसमेंट मोड्यल वन इसमें मोड्यल टू है और यह हमें प्रैक्टिस करने के लिए रेजिस्टर दिया जाता है तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले मोड्यूल वन से तो यह हमारा मोड्यूल वन और इसके अंदर यह लेटेस्ट अपडेट हुआ है दस अगस 2022 को तो भाई यह लगबग इतना मोटा है और इसमें ब्लैक और वाइट प्रेंटिंग आती है और इसके एक मोड्यूल में लगबग हमारे कितने चेप्टर होंगे साथ चेप्टर है एक मोड्यूल के अंदर और इसमें सीधा सीधा हमारे पास कोश्चन आईगे क्योंकि theory के लिए अलग बना रखा है सीधा questions आएंगे उन्हें solve करना और इसमें questions with solution है आप देख सकते हो और इसमें हमें सारे के सारे RTP, MTP previous year questions सब कुछ मिलेगा इसी में तो इसलिए हमें module और बाकी other resources पर जाने की जरुत नहीं पड़ेगी ठीक है तो ये परवीन सर्मा ने बिल्कुल बड़िया तरीके से बना रखा है module 2 देखते हैं एक बार ये हमारा module 2 है ये भी 10 अगस 2022 को latest update हुआ है और इसमें भी सारे questions वगरा है और इसमें chapter number 8 से लेके 14 तक है यानि कि हमारा inter में total 14 chapters आएंगे जिसमें आध्यादे करके ये दो modules में बाट रखे हैं तो इसमें मेरे हिसाब से अगर हमने इसका एक एक कोस्टन वोल कर लिया और हमें एक एक concept के लिए रहा सारे questions का तो हमारे marks बहुत अच्छे score हो सकते हैं क्योंकि इसमें हर एक तरीके का question cover कर आगया मोड्यूल की तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि अगर मोड्यूल ना भी पड़े तो इसमें सारे questions होंगे इसके बाद next देखते हैं next आता है accounting pronouncement इसमें accounting standards होते हैं और इस ही में हमारा cash flow statement होगा जहां तक मिरे को पता है यह रहा cash flow statement valuation of inventory यह सारी चीज है इसमें accounting standard वगरा में लेगा सारी चीज और यह ज्यादा मोटी नहीं है लेकिन इसमें है काम की ज्यादा चीज है इसमें accounting standard बाकि सारी important important चीज इसी में है और अब आता है यह यह चीज मेरे को नहीं पता थी यह unexpected है और इसका मेरे को पहले knowledge नहीं थी अभी देखिए यह है handwritten notes of classes तो इसमें सर के handwritten notes आएंगे यह देखो अब ध्यान से देखो इसे बिल्कुल handwritten notes हो और writing तो सर की है वैसे अच्छी मेरे साफसे इसमें हर एक chapter के मिल जाएगा format वगएरा भी हैंगा इसमें सारा यह देखो तो इससे क्या है कि अपने को revise करना हो तो यह better है तो इसमें काफी बढ़िया है इसमें question भी दे रखे हैं last में देखो और फिर end में आता है अपने पास यह register जो कि सर बताते हैं कि परफेक्ट साइज का है जैसे हमारी ICI के exam sheets आती है जिससे हमें पता लग जाए कि हमें इस पर practice करेंगे तो बिल्कुल वही हम उसी हिसाब से format बनानी के में आदत पढ़ जाएगी और exam में दिक्कत नहीं आएगी कि तो यह लग बग मेरे हिसाब से कितने pages का register होगा इस पर लिखा नहीं हुआ है वैसे इसके cover पर भी कुछ लगा पड़ा मेरे हिसाब से ही होगा लग बग सो या डेड़ सो पेज का तो यह है वाई बाकी सारी चीज़ा बड़ी है टोटल हमारे पास आईए books एक दो तीन चार पांच जिसमें की एक register है यानि कि टोटल हमारे पास बुक तो वैसे तीन ही है यह दो मोडूल है एक प्रोनाउंसमेंट है यह register इसे side करो और यह revision के लिए तो भाई कैसी लगए आपको वीडियो और भी review के लिए या फिर और भी किसी भी तरीके की वीडियो के लिए comment करें मैं जरूर बताना मैं उसके उपर वीडियो जल्द से जल्द लेकर आउंगा और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करो अपने दोस्तों में शेयर करो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना थैंक्यू पीस आउट